Hello everyone, welcome to in my YouTube channel UPSC academy. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Kinds of Quadrilaterals. तो Quadrilaterals के टाइप्स क्या होते हैं उनके बारे में हम बात करेंगे। देखिए Quadrilateral, मैंने आपको पहले ही बताया कि Quadrilateral का मतलब होगा, अगर हम Quadrilateral को लिखें तो Quadrilateral जो हमारा हो जाएगा जिसकी क्या होंगी, फोर साइड्स होंगी, ठीक है, और उसके फोर वर्टिसेस होंगे Quadrilaterals में, ठीक है, फोर वर्टिसेस। एंड यहाँ पर क्या होगा कि यहाँ पर four side four vertices and आप बोल सकते हो फोर इंटरनल एंगल या एंगल्स बोल सकते हो, फोर, फोर जो होंगे वो इंटरनल एंगल्स बोल सकते हो, इंटरनल एंगल्स। तो ऐसे फिगर को हम क्या कहते हैं, Quadrilaterals कहते हैं। क्या बोलेंगे, Quadrilaterals. ओके, तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं Quadrilaterals की। तो सबसे पहला जो हमारा है वो यहाँ पर क्या है, Trapezium. कि what is Trapezium, Trapezium क्या होता है, Trapezium आपको पता होना चाहिए क्या होता है। तो ये चीज़ देखो, अगर मैं इस फिगर को देखूं तो मैं एक डायग्राम आपको बना, बना रहा हूं, वो डायग्राम आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। देखो आपको ध्यान रखना है कि दो साइड्स जो होंगी वो कोई भी दो साइड्स जो है वो आपकी क्या होनी चाहिए, पैरेलल होनी चाहिए। Two sides are parallel and other two sides are non parallel, वो पैरेलल नहीं होनी चाहिए। क्या नहीं होनी चाहिए, पैरेलल नहीं होनी चाहिए। तो इस तरह का अगर कोई डायग्राम है जिसमें A B C D, A B and C D क्या है, A B and C D क्या है, आर पैरेलल। कोई भी दो साइड्स आपकी ए डी और बी सी भी पैरेलल हो सकती थी, लेकिन उस केस में A B and C D parallel नहीं होती। आर क्या है ये, ये हमारी पैरेलल है। और other two sides, other two sides क्या है, जैसे हम यहाँ पर दिया है ए डी या डी ए बोलो, A D and B C, ये क्या है, ये हमारी नॉन पैरेलल होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए, नॉन पैरेलल, नॉन पैरेलल। तो ऐसे डायग्राम को, ऐसे फिगर को हम क्या बोलते हैं, Trapezium बोलते हैं। चलिए यहाँ देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखो, यहाँ अगर ध्यान से देखें तो यहाँ क्या दिया है, यहाँ देखो इसमें क्या है, इसमें आप अगर इसको ए बोल दो, मैं थोड़ा सा इसको जूम कर ले रहा हूँ, ठीक है। तो इस, इसको अगर ए बोल दें, इसको बी बोल दें, इसको सी, इसको डी, तो यहाँ पर हम बोलेंगे कि ए बी पैरेलल टू क्या है, A B parallel to C D, और ए डी, ए डी जो हमारा है वो क्या है हमारा, नॉट पैरेलल टू क्या है, बी सी, ठीक है। तो ये यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हमारा Trapezium हो जाएगा। इस केस में अगर हम यहाँ पर लें तो ए बी और सी डी पैरेलल है, मतलब ये जो एरो वाली है ये पैरेलल है। यहाँ क्या है, यहाँ ये दोनों पैरेलल हैं, ये दोनों साइड्स और अदर टू साइड्स पैरेलल नहीं, यहाँ ये दोनों साइड्स पैरेलल हैं, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, Trapezium है। तो यहाँ लिखा है कि these are trapeziums. तो यहाँ पर कोई भी दो साइड पैरेलल नहीं है तो Trapezium नहीं होगा। यहाँ पर जो है वो एक चीज़, ये Quadrilateral है ही नहीं, तो Trapezium इज अ Quadrilateral. सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये, ये क्या बना दिया इन्होंने, फाइव साइड दे दी, तो ये क्या हो जाएगा, Pentagon हो जाएगा। अब रेगुलर तो नहीं होगा, लेकिन ये क्या है, Pentagon. दो साइड्स तो पैरेलल है इसमें, ये ये वाली साइड और ये वाली साइड पैरेलल है, बट इसमें एक ये साइड है और दो ये है, तो ये तीन कितनी फाइव साइड्स हो गई। ये हम नहीं, अब यहाँ देखें तो यहाँ भी पैरेलल नहीं है, तो दीज आर नॉट Trapezium, तो ये Trapezium नहीं। देखो यहाँ देखना, ध्यान रखना कि आपको सिर्फ टू साइड्स नहीं देखनी है। अगर आपने धोखे से टू साइड देखा तो ये तो पैरेलल है, बट यहाँ देखेंगे तो यहाँ साइड्स कितनी है टोटल, टोटल साइड्स यहाँ फाइव है, तो हमें फाइव नहीं चाहिए, हमें फोर साइड्स चाहिए, क्योंकि Trapezium इज अ Quadrilateral, ध्यान रखना। स्टडी अबाउट द फिगर्स, ठीक है, ये बोले हैं कि the arrow marks indicate the parallel lines. तो जो एरो जो बना है इसका मतलब होगा कि ये दोनों लाइंस क्या हैं, पैरेलल हैं। जैसे अगर ये दो इस तरह से हम बनाते थे तो क्या इसका मतलब ये इक्वल साइड्स हैं, या फिर यहाँ कभी ऐसे बनाओ तो ये बोलते हैं इक्वल साइड्स हैं। अगर कभी हम एंगल को रिप्रेजेंट करते हैं दो एंगल को इस तरह से एक ही डायग्राम में, तो ये इक्वल एंगल होते हैं, ऐसे करते हैं, ठीक है। तो ये एंगल, ये एंगल जो है वो इसके बराबर है और ये एंगल इसके बराबर है, ऐसा हम रिप्रेजेंट करते हैं। अब यहाँ ध्यान दें, कह रहे हैं कि take identical cut cutouts of the congruent triangles of the side three centimetre, four centimetre, five centimetre, arrange them as shown. तो ये जो है वो आपको, आप इसको uh, कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप, आप यहाँ ध्यान दें तो ये क्या है, देखो ये आपका जो है ये साइड है और ये साइड, ये दोनों क्या है, ये दोनों पैरेलल साइड होगी नहीं होगी, है ना। ये टेन हो गई, नीचे नीचे कितनी है, यहाँ से लेके यहाँ तक कितना है, ये टेन सेंटीमीटर है और ऊपर कितनी है, फाइव सेंटीमीटर। तो ये कह रहे हैं कि आपको इस तरह से बनाना है और ये तीन Triangle में उन्होंने कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। अब देखो आगे क्या कर रहे हैं, इसका एरिया की बात करते होंगे। अब देखो यहाँ कह रहे हैं कि which are the parallel sides should be non parallel side are equal. तो नॉन पैरेलल साइड्स जो हैं वो इक्वल हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकती हैं, ठीक है। You can get two more trapeziums using the same set of triangle, find out. अब देखो यहाँ पर जो डायग्राम दिया है इसमें और भी Trapezium की बात कर रहे हैं कि कौन कौन, देखो ध्यान दें तो ये दो साइड्स क्या है, ये दोनों साइड्स हमारी, तो यहाँ पर जो है वो हमारे Trapezium, ये हमारा क्या Trapezium है। अब अगर आगे देखें कि अगर जो नॉन पैरेलल साइड्स हैं अगर वो इक्वल हो जाएंगी तो उस Trapezium को हम कहते हैं, यहाँ लिखा है देखो ये लिखा है आइसोसेलेस Trapezium. अगर नॉन पैरेलल साइड्स, जो नॉन पैरेलल साइड्स हैं अगर वो हमारी इक्वल होंगी then the trapezium is called isosceles triangle, ठीक है। अब देखो यहाँ पर काइट की बात करते हैं कि काइट जो स्ट्रक्चर है, तो काइट स्ट्रक्चर को पहले हम ड्रॉ कर लेते हैं। देखो काइट स्ट्रक्चर में एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर कि जो इसमें क्या होगा कि इसमें आपकी जो साइड्स हैं वो हमारी साइड्स क्या होंगी, वो यहाँ पर पैरेलल नहीं है, बट जो हम बोल सकते हैं कि दो साइड जो होंगी वो इक्वल होंगी, इक्वल लेंथ में होंगी, है ना। और जो अदर टू साइड्स होंगी वो भी क्या होंगी, इक्वल लेंथ में यहाँ पर होंगी। तो ऐसे बोल सकते हैं कि दो एक पैरेलल दो साइड जो हैं वो आ, हम बोल सकते हैं कि टू पेयर्स ऑफ साइड्स ऐसे होंगे जो इक्वल होंगे, ठीक है। तो अगर हम अगर हम डायग्राम में यहाँ देखें तो इस डायग्राम में अगर हम फोकस करें, यहाँ पर देखो ये काइट का जो है वो डायग्राम दे रखा है, तो इस डायग्राम फोकस करें तो ये ए बी और ए डी, ए बी और ए डी जो हमारा है वो क्या है, इक्वल है, A B equal to A D है। और यहाँ पर क्या है, बी सी इक्वल टू क्या है, B C equal to D C या सी डी बोल सकते हो। यहाँ क्या है, यहाँ अगर हम इसको ए बोलते हैं, बी बोलते हैं, सी और डी, तो ये दोनों साइड्स क्या इक्वल हैं और, और ये दोनों साइड्स आपस में इक्वल हैं, ये साइड्स इक्वल हैं ये आपस में और ये दोनों साइड्स क्या हैं, इक्वल हैं। ओके, अब यहाँ अगर देखें तो अच्छा एक चीज़ और है कि जो हमारा काइट है वो क्या है, kite is a type of quadrilateral. Quadrilateral का मतलब देखो, ये अगर हम चैप्टर Quadrilateral पढ़ रहे हैं पढ़ रहे हैं तो Quadrilateral के ही बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पर Quadrilateral का मतलब होगा फोर साइड्स बाय डिफॉल्ट है, मैं बोलूँ या ना बोलूँ आपको आपको पहले ही मान लेना है कि हम बात कर रहे हैं Quadrilateral की जिसकी फोर साइड्स होंगी। अब यहाँ देखो, यहाँ कितनी साइड्स हो जाएंगी, वन टू थ्री फोर और फाइव। जब फाइव साइड्स हैं तो इसके बारे में बात नहीं करेंगे। यहाँ देखिए, यहाँ पर जो है, यहाँ पर काइट के बारे में कह रहे हैं कि जो इसकी कॉन्जिक्यूटिव पेयर, मतलब जो साइड्स हैं, जो इक्वल साइड्स हैं वो क्या है, कंजिक्यूटिव है, लगातार हैं, ऐसा नहीं अपोजिट साइड्स हैं। अगर ये वाली साइड की बात करें तो ये इसके बराबर है और ये वाली साइड इसके बराबर है ना, ये वाली साइड जो है इसके बराबर वाली साइड है और ये साइड जो इक्वल है वो इसके है, ये इसके बराबर है। अब यहाँ देंगे तो ये साइड जो इसके बराबर है, तो ये कंजिक्यूटिव तो नहीं ना, इसके बराबर में यहाँ यहाँ होती या फिर इधर होती है ना, तो इस साइड्स के बराबर में या तो ये वाली साइड है या ये वाली साइड है, तो कंजिक्यूटिव साइड्स नहीं है। ये देखो इसमें अपोजिट साइड्स इक्वल हैं और दो पेयर साइड के ऐसे हैं जो इक्वल हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पर अपोजिट साइड है, तो हमें बात करना है कंजिक्यूटिव पेयर्स होने चाहिए, कंजिक्यूटिव पेयर्स है ना, two distinct consecutive pairs of the sides of equal length. यहाँ अगर हम देखें तो यहाँ पर तीन साइड्स क्या कर दी, इक्वल कर दी, और चौथी साइड के बारे में कुछ नहीं बोला, तो ये भी हमारा नहीं होगा। तो यहाँ लिखा है दीज आर नॉट काइट्स. अच्छा एक चीज़ और है कि अगर मैं इसके Diagonals को ड्रॉ करूं तो ये Diagonals जो होते हैं वो हमेशा 90 डिग्री पर कट करेंगे, ठीक है। किसी भी काइट का अगर मैं स्ट्रक्चर बना लूँ तो किसी भी काइट में अगर आप देखेंगे तो काइट की डायगोनल अगर ड्रॉ करें, ये वाली डायगोनल और इस डायगोनल को इस डायगोनल से ड्रॉ करें, तो यहाँ पर जो Diagonals हैं वो आपस में एक दूसरे को 90 डिग्री पर कट करती हैं। कितना, 90 डिग्री पर ये कट करती हैं। ओके, तो जैसे आ, हम बात करें ए बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, ए डी हो जाएगा, बी सी इक्वल टू क्या हो जाएगा, C D. Okay, study these figures and try to describe what is a kite. तो काइट क्या है, kite is kite has four side. Kite की कितनी साइड्स होती हैं, फोर साइड्स होती हैं, और ये क्या है, एक Quadrilateral है। सेकंड बात करें, there are exactly two distinct consecutive pairs of sides of equal length. तो यहाँ पर देखो सबसे पहले फोर साइड्स होंगी और यहाँ पर दो डिस्टिंक्ट कंसेक्यूटिव पेयर्स हैं जो इक्वल लेंथ के होंगे। यहाँ पर एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है, डिस्टिंक्ट है मतलब दोनों पेयर जो है वो अलग अलग लेंथ के होंगे, सेम लेंथ के नहीं है, डिफरेंट लेंथ के हैं। Okay, got it.
अब हम देखो दो स्ट्रक्चर पढ़ चुके हैं, एक हमारा जो हो चुका है Trapezium, दूसरा हमारा हो चुका है काइट का। ओके, चलिए अब इसको देख लेते हैं। ये करें कि टेक अ थिक शीट, देखो ये इन्होंने शीट के बारे में लिया, तो ये एक्टिविटी है, आप इसको कर लेना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, बस आपको जो मैंने अभी बताया काइट के बारे में वो आपको पता होना चाहिए। यहाँ काइट के बारे में इन्होंने दिया है, ठीक है। अब हम बात करते हैं पैरेललोग्राम के बारे में। देखो पैरेललोग्राम क्या हो, पैरेललोग्राम में ये होता है कि उसकी जो अपोजिट साइड्स होंगी वो क्या होंगी, पैरेलल होंगी एंड इक्वल होंगी। क्या होंगी, पैरेलल एंड इक्वल। इसका मतलब क्या है कि ये साइड जो है इस साइड के बराबर है और ये साइड जो है वो इस साइड के बराबर भी है, मतलब बराबर भी है और क्या है, पैरेलल भी है। अपोजिट साइड्स क्या होती हैं, पैरेलल हैं एंड इक्वल होती हैं opposite side, opposite sides, opposite sides. तो अपोजिट साइड्स हमारी क्या है, पैरेलल हैं एंड इक्वल है, ठीक है। यहाँ पर आपको ये चीज़ ध्यान रखना है। अगर मैं इसका नॉमेनक्लेचर करें तो ए बी और सी डी, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका A B is equal to आपका सी डी है, ठीक है, A B equal to C D हो जाएगा और B C is equal to आपका क्या हो जाएगा, बी सी इक्वल टू हो जाएगा ए डी। एंड और एक चीज़ क्या है यहाँ पर, यहाँ पर ये भी है कि ए बी जो है वो क्या है, A B parallel to C D है और बी सी जो है वो पैरेलल टू ए डी है। एंड यहाँ पर एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इसके जो Diagonals होते हैं वो इक्वल नहीं होते हैं, जो Diagonals हैं इसके वो क्या है, इक्वल नहीं होंगे इन लेंथ, है ना। तो यहाँ पर ये कट जरूर करेंगे बट ये मिड पॉइंट पे एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, बाइसेक्ट कर रहे हैं। ये आगे की प्रॉपर्टी हम पढ़ेंगे इसको, है ना। चलो, तो पैरेललोग्राम आपका ये होता है, इसमें अपोजिट साइड्स क्या होंगी, इक्वल होंगी, अपोजिट साइड्स क्या हमारी यहाँ पर इक्वल हैं और पैरेलल भी है, ठीक है। अगर हम इसको देखें तो यहाँ पर क्या लिखा है, देखो ए बी जो है वो डी सी के पैरेलल है, ये दिया है A B parallel to D C, और दूसरा दिया है कि ए डी, ए डी क्या है, पैरेलल टू बी सी है। तो ये इस फिगर के लिए है। इस फिगर के लिए देखें तो यहाँ क्या दिया होगा, यहाँ दिया होगा आर एस या एस आर, है ना। क्या दिया, एस आर जो है वो किसके पैरेलल है, क्यू पी के, Q P parallel to S R and Q S, ये आपका क्यू एस ही हो जाएगा, ये इसके पैरेलल है। ओके, अब यहाँ पर हम देखें तो L M parallel to O N, L M parallel to O N हो जाएगा और एल ओ जो पैरेलल है वो एम एन के पैरेलल है। ओके, देखो दीज आर पैरेललोग्राम्स, तो ये सारे क्या है, ये आपके पैरेललोग्राम है यहाँ पर, और ये पैरेललोग्राम नहीं होंगे क्योंकि अपोजिट साइड्स यहाँ पर इक्वल भी नहीं है, पैरेलल तो है यहाँ पर लेकिन इक्वल नहीं, लेकिन ये वाली ये नॉन पैरेलल है तो ये तो Trapezium है ना। यहाँ पर देखें ना तो पैरेलल है ना ही इक्वल है, यहाँ पर आपकी फाइव साइड्स होंगी तो ये तो वैसे भी नहीं होगा। ओके, अब यहाँ पर एक एक्टिविटी दी है, ये एक्टिविटी आप कर लेना, अगर आप ध्यान दें तो यहाँ पर देखो ये ये क्या दिया, ये आपका क्या बन जाएगा, ये अंदर वाला आपका पैरेललोग्राम बन जाएगा, ठीक है।
चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। कह रहे हैं कि एलिमेंट्स ऑफ अ पैरेललोग्राम। तो पैरेललोग्राम ही होता है कि अपोजिट साइड जो है वो क्या होती है, A B and D C are opposite side, A D and B C form another pair of opposite sides और angle A and C of the pair of opposite sides. तो एंगल ए और एंगल सी की बात करना ही है ना, एंगल ए एंड सी और another pair of opposite side क्या होंगे, एंगल बी और डी होगा यहाँ पर, है ना। अब मतलब A B and B C जो है एडजेसेंट साइड है, तो इसके बारे में इन्होंने यहाँ पर दिया है। ओके, तो यहाँ पर अगर हम नीचे देखें कि प्रॉपर्टी हमारी क्या है, प्रॉपर्टी हमारी जो दी है वो यहाँ लिखा है। प्रॉपर्टी देखिए, the opposite sides of the parallelogram are of equal length. तो अपोजिट साइड जो होती हैं वो इक्वल लेंथ की होती हैं और पैरेलल भी होती हैं, चाहे हम किसी की बात करें। तो अब एक एग्जाम्पल नंबर हम किसकी बात कर रहे हैं, थ्री की। करें कि find the perimeter of the parallelogram. इस पैरेललोग्राम का आपको पेरीमीटर यहाँ बताना है। तो कैसे बताएंगे, देखो देखिए यहाँ दिया ये सेवन, अगर ये सेवन है तो ये भी सेवन होगा, क्योंकि अपोजिट साइड से इक्वल होंगी, और ये ट्वेल्व है तो ये भी ट्वेल्व होगा। अब उसके बाद आपको पता होना चाहिए व्हाट इज पेरीमीटर। तो पेरीमीटर जो हमारा होता है वो क्या होता है, perimeter is a length of boundary. Perimeter क्या होगा हमारा, पेरीमीटर जो हमारा हो जाएगा वो हो जाएगा length of boundary, length of boundary, ठीक है। तो लेंथ ऑफ बाउंड्री होगा। अब यहाँ पर लेंथ ऑफ बाउंड्री क्या हो जाएगी, P Q plus Q R plus R S plus आपका क्या हो जाएगा एस पी या पी एस बोल सकते हो। तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी ट्वेल्व प्लस आपका seven plus twelve plus seven. Okay, तो ये आपका पेरीमीटर कितना हो जाएगा ट्वेल्व ट्वेल्व ट्वेंटी फोर और प्लस फोर्टीन करेंगे तो कितना आ जाएगा थर्टी एट सेंटीमीटर आ जाएगा, क्योंकि सेंटीमीटर में दिया तो सेंटीमीटर में ही आएगा। अब यहाँ बात करते हैं कि एंगल्स ऑफ द पैरेललोग्राम। तो पैरेललोग्राम के एंगल्स क्या होंगे वो आपको यहाँ बताने हैं। देखो कैसे करेंगे, ध्यान दें। तो यहाँ पर एंगल्स कैसे बताएंगे हम, एंगल्स ऑफ द पैरेललोग्राम. तो यहाँ पर अगर हम ध्यान दें तो ये जो दिया, ये डायग्राम दिया देखो इस तरह से है ना। अब कुछ नहीं करना होता है कि अब देखो यहाँ प्रॉपर्टी दी है कि ये आपको याद कर लेंगे, opposite angles of the parallelogram are of equal measure, है ना, आर ऑफ इक्वल मेजर। तो अपोजिट जो एंगल्स होंगे वो क्या होते हैं, वो इक्वल मेजर्स, इक्वल मेजर्स का मतलब इक्वल होते हैं, ठीक है। और अपोजिट एंगल का जो सम होगा वो क्या होगा, देखिए यहाँ ध्यान दें, यहाँ पर बस आपको ये चीज़ ध्यान रखना कि ए, ये आपका बी है, ये सी है और ये आपका डी है, ठीक है। ए बी सी डी हो गया। तो एंगल ये वाले को हम बोलेंगे एंगल ए, ये एंगल आपका हो जाएगा एंगल सी। तो ये आपको कंफर्म है कि angle A is equal to आपका आपका एंगल सी है, और ये आपका क्या हो जाएगा angle D is equal to आपका एंगल बी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा angle B is equal to angle D. तो ये इसके जो अपोजिट्स एंगल होते हैं, जो अपोजिट्स एंगल होते हैं ऑफ द पैरेललोग्राम, वो क्या होते हैं, इक्वल लेंथ के होते हैं। क्या होते हैं वो, इक्वल लेंथ के, है ना। अब यहाँ पर हम आगे देखते हैं, अगर देखो यहाँ पर एग्जाम्पल देख लेते हैं तो ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए।
अब यहाँ एग्जाम्पल देंगे, एग्जाम्पल नंबर फोर कह रहे हैं कि फिगर 3.16 इसकी बात कर रहे हैं कि बेस्ट इज अ पैरेललोग्राम। तो ये B E S T best क्या पैरेललोग्राम है, find the values of X Y Z. तो एक्स वाई जेड की आपको वैल्यूज़ यहाँ बतानी है, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और ध्यान रखना कि इसमें ये जो पैरेललोग्राम है जो मैंने अभी बनाया था यहाँ पर, इस पैरेललोग्राम में आपको याद रखना है कि जो एडजेसेंट कंसेक्यूटिव एंगल्स हैं जैसे ए और बी, तो इन दोनों की वैल्यू, इन दोनों का ऐड करेंगे तो ए प्लस बी क्या हो जाएगा हमारा, A plus B equal to one eighty degree होगा, या फिर B plus C equal to क्या होगा वन एट्टी डिग्री, या C plus D equal to क्या होगा वन एट्टी डिग्री, या डी और ए इक्वल टू क्या होगा, मतलब कंसेक्यूटिव, मतलब आप बोल सकते हो sum of two, sum of any two consecutive internal angles is equal to one eighty degree, ठीक है, ये आप बोल सकते हो। यहाँ पर आप देखें तो यहाँ हम सबसे पहले ये आपको क्या दिया, हंड्रेड दिया है, तो x भी क्या हो जाएगा हंड्रेड हो जाएगा, क्योंकि एंगल अपोजिट एंगल क्या होंगे इक्वल होते हैं, तो अपोजिट एंगल भी आपका क्या हो जाएगा हंड्रेड डिग्री हो जाएगा। अब यहाँ एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है कि hundred plus Z is equal to आपका क्या होगा वन एट्टी डिग्री होगा, क्योंकि मैंने कहा कि जो कंसेक्यूटिव एंगल्स हैं उनका सम जो होगा, इंटरनल एंगल्स का सम कितना होगा आपका वन एट्टी डिग्री होगा। तो यहाँ से z is equal to कितना हो जाएगा वन एट्टी माइनस आपका क्या होगा वन एट्टी माइनस यहाँ पर आपका हो जाएगा वन एट्टी माइनस हंड्रेड, तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये वैल्यू आपकी एट्टी आ जाएगी। कितनी आ जाएगी, एट्टी आ जाएगी। तो यहाँ पर ये भी लिखा है कि मेजर्स ऑफ करस्पॉन्डिंग एंगल्स, ये दिया आपका बाई है ना, क्योंकि ये हंड्रेड है तो ये अच्छा ये एक्स है तो एक्स इक्वल टू वाई हो जाएगा, नहीं हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, क्योंकि करस्पॉन्डिंग एंगल्स ऐसे नहीं निकालो तो जैसे मैं निकाला वैसे ही निकाल लो आप। और यहाँ क्या है z plus Y equal to आपका क्या होगा वन एट्टी डिग्री होगा, नहीं होगा, z प्लस वाई इन दोनों, क्योंकि लीनियस एंगल होंगे ये दोनों है ना, तो इन दोनों एंगल का सम कितना हो जाएगा वन एट्टी डिग्री हो जाएगा। हमें जो है वो z दिया है, y निकालना है, तो one eighty minus z equal to क्या हो जाएगा y हो जाएगा। तो वन एट्टी माइनस आपकी z की वैल्यू कितनी आई थी, z की वैल्यू एट्टी आई है, तो यहाँ से ये सॉल्व करेंगे तो हंड्रेड हो जाएगा। इसका मतलब y की जो वैल्यू हो जाएगी कितनी हो जाएगी हंड्रेड डिग्री हो जाएगी, मतलब यहाँ पर जो एंगल आएगा वो क्या होगा हंड्रेड डिग्री होगा, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट जितनी भी प्रॉपर्टी यहाँ पर दी सारी प्रॉपर्टी आपको याद करना है। पहली प्रॉपर्टी क्या थी कि अपोजिट जो आ, मतलब साइड्स होती हैं वो क्या होती हैं इक्वल होती हैं, अपोजिट एंगल इक्वल होंगे यहाँ पर। और अब क्या गया the adjacent angles of a parallelogram are supplementary. Supplementary का मतलब समझ रहे हैं, सप्लीमेंट्री मतलब आपके क्या हो जाएंगे यहाँ पर 180 डिग्री, ठीक है, सप्लीमेंट्री। तो adjacent angles of the parallelogram are supplementary मतलब दोनों का जो सम होगा, जो पास पास जो एंगल हैं उनका जो सम होगा वो कितना होगा 180 डिग्री। कॉम्प्लीमेंट्री क्या होता है, कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब होता है 90 डिग्री, ठीक है, कॉम्प्लीमेंट्री हो जाएगा। सप्लीमेंट्री मतलब 180, सम क्या हो जाएगा 180 डिग्री हो जाएगा। अब देखो इस क्वेश्चन को देख लेते हैं, एग्जाम्पल नंबर फाइव को देख लेते हैं। एग्जाम्पल नंबर फाइव में कह रहे हैं कि आपको बताना है इन द पैरेललोग्राम रिंग, ये पैरेललोग्राम है, एंगल मतलब दिया है कि R equal to seventy degree, क्या है एंगल जो है सेवेंटी डिग्री है, तो आप फाइंड ऑल अदर एंगल्स, आपको अदर एंगल बताने हैं। तो ये एंगल भी कितना हो जाएगा, क्योंकि ये अपोजिट एंगल है, हमें पता है प्रॉपर्टी के हिसाब से कि angle N equal to angle N is equal to angle R, और एंगल आर की वैल्यू कितनी थी सेवेंटी, तो ये भी सेवेंटी हो जाएगा। अगर ये सेवेंटी आ गया, इसको हम मान लेते हैं एंगल आई, तो हमें पता है कि ये प्लस ये मतलब angle I plus angle I plus angle R की जो वैल्यू होगी वो कितनी हो जाएगी वन एट्टी डिग्री हो जाएगी। क्यों? क्योंकि ये एडजेसेंट एंगल है। क्या है ये एडजेसेंट एंगल, तो एंगल आई की हमें वैल्यू निकालना है, प्लस एंगल आपका आर कितना हो जाएगा सेवेंटी डिग्री हो जाएगा, is equal to one eighty degree है ये। तो यहाँ से जब सॉल्व करेंगे तो वन एट्टी माइनस आपका सेवेंटी, तो ये हो जाएगा आपका वन वन जीरो, क्या हो जाएगा angle I is equal to one one zero हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ जो है वो हम आगे बात करते हैं इसमें, देखो अब एंगल जी की बात करें तो angle G equal to क्या होगा, angle G equal to angle I हो जाएगा, तो आप डायरेक्टली वन वन जीरो लिख सकते हो, या फिर और कैसे निकाल सकते हो, तो एंगल जी प्लस एंगल मतलब आर इक्वल टू कितना हो जाएगा वन एट्टी डिग्री होगा, क्योंकि एडजेसेंट एंगल है। या फिर और कैसे कर सकते हो, angle G plus angle N की वैल्यू कितनी हो जाएगी वन एट्टी डिग्री हो जाएगी, ये भी क्या है एडजेसेंट एंगल। तो आप किसी भी तरीके से निकाल लें, है ना, इसमें बहुत ही आसानी से आप निकाल सकते हो, इसमें कोई इतनी परेशानी वाली कोई बात नहीं है ना। अब देखो यहाँ लिखा है कि Diagonals ऑफ अ पैरेललोग्राम, तो पैरेललोग्राम के Diagonals की बात कर रहे हैं, तो दोनों जो जो पैरेललोग्राम है उसके जो Diagonals हैं वो क्या करेंगे, वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। यहाँ लिखा है प्रॉपर्टी देखें, the diagonals of the parallelogram bisect each, bisect का मतलब एक दूसरे को मिड पॉइंट पे कट करेंगे, है ना, एक दूसरे को कट करेंगे तो कहाँ करेंगे, तो ये जो कट कर रहा है इसको मिड पॉइंट पे कर रहा है, जैसे मान लो ये ए है तो ये बी हो जाएगा, तो ए बी का मिड पॉइंट क्या हो जाएगा ओ हो जाएगा। ऐसे ही अगर इसको बी इसको सी और डी कहते हैं, अगर सी और डी तो सी और डी का मिड पॉइंट भी क्या होगा ओ होगा, तो दोनों के मिड पॉइंट जो होंगे सेम होंगे, इसलिए क्या करें बाइसेक्ट कर रहे हैं एक दूसरे को। एग्जाम्पल नंबर सिक्स देख लेते हैं। तो फिगर थ्री पॉइंट इसमें हेल्प दिया है ना, कह रहे हैं कि आपको बताना है given that O E equal to four है, ओ ई की वैल्यू क्या है, ओ ई, ओ ई की वैल्यू यहाँ फोर दी है। अब एच एल जो है वो five more than P E, P E से फाइव मोर देन है एच एल, तो एच एल की वैल्यू कितनी दी है यहाँ पर, देखो एच एल कहाँ पर है, एच एल, एच एल ये टोटल है, एच एल कितना है five more than P E, five more than P. अब आपको बताया पी ई क्या हो जाएगा, पी ई आपका हो जाएगा टू टाइम्स ऑफ ओ ई, क्योंकि पी ई ये पूरी वैल्यू यहाँ से लेके यहाँ तक, और ये मिड पॉइंट होगा तो ये अगर फोर है तो ये भी फोर हो जाएगी, तो ये कितनी हो जाएगी ये आपकी एट हो जाएगी। और वही कह रहे हैं कि आपको बताना है कि एच एल जो है, एच एल की वैल्यू क्या हो जाएगी, एच एल जो हो जाएगी वो फाइव मोर देन पी, तो पी कितना एट, तो ये आपका हो जाएगा थर्टीन। तो आपको बताना ओ एच, ओ एच क्या हो जाएगा, O H half of the O H की वैल्यू होगी हाफ मतलब one by two of H L, तो thirteen divide by two, thirteen divide by two solve करेंगे तो सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका हो गया एग्जाम्पल नंबर सिक्स। अब चलो एक्सरसाइज देख लेते हैं। तो एक्सरसाइज 3.3 की हम बात करते हैं। तो 3.3 में अगर हम ध्यान दें तो ये क्या करें, कहना है गिवन द पैरेलल, ये पैरेललोग्राम आपको दिया A B C D, complete the each of the statement आपको बताना है विद द डेफिनेशन और प्रॉपर्टी यूज्ड, कौन सी प्रॉपर्टी आपने यूज़ की है वो सब बताना है साथ में। देखो ए डी इक्वल टू क्या हो जाएगा, ए डी की अगर बात करें तो ए डी इक्वल टू आपका हो जाएगा बी सी। क्यों हो जाएगा, बी सी जो है वो अपोजिट साइड है और opposite sides of a parallelogram क्या होती हैं, पैरेलल एंड इक्वल होती हैं। Angle D C B, angle D C B, angle D C B जो हो जाएगा वो इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, angle D A B, angle D A B क्यों हो जाएगा, क्योंकि opposite angles of the parallelogram क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। ओ सी, यहाँ देखें ओ सी, ओ सी है, ओ सी इक्वल टू क्या हो जाएगा, O C equal to O A हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, क्योंकि जो Diagonals होते हैं वो एक दूसरे क्या करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं। तो एंगल डी ए बी किधर गया, एंगल डी ए बी मतलब इस एंगल की बात करें, angle D A B plus angle C D A, तो सी डी ए मतलब ये दोनों एंगल, ये दोनों एंगल का सम कितना होगा, 180 डिग्री होगा, क्योंकि adjust the sum of adjacent angle of any parallelogram will be equal to कितना, 180 डिग्री होगा। अब क्वेश्चन नंबर टू देख लो, consider the following parallelogram, find the values of X Y Z. आपको एक्स वाई जेड की यहाँ पर वैल्यू निकालनी है। देखो इसको जूम कर लेते हैं, फिर हम यहीं डायग्राम में कर लेते हैं, आसानी से हो जाएगा, है ना, इसलिए मैं इसको जूम कर लेता हूँ। देखो ये हंड्रेड है तो ये भी हंड्रेड हो जाएगा क्योंकि अपोजिट एंगल है। अगर ये हंड्रेड है तो ये कितना हो जाएगा, इन दोनों का सम कितना होगा, 180 डिग्री होगा, तो ये एट्टी और ये एट्टी है तो ये भी एट्टी हो जाएगा। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, एट्टी डिग्री आ जाएगी, है ना। वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी, वाई की वैल्यू हंड्रेड हो जाएगी, और जो एक्स की वैल्यू है वही वैल्यू किसकी हो जाएगी, जेड की हो जाएगी, ठीक है। यहाँ देखें, यहाँ अगर ये फिफ्टी है तो ये एंगल भी क्या हो जाएगा, फिफ्टी हो जाएगा, आपको पता होना। अगर ये फिफ्टी है तो ये कितना हो जाएगा, ये वन थर्टी हो जाएगा, क्योंकि दोनों का सम वन एट्टी होगा। ये फिफ्टी है तो ये कितना हो जाएगा, ये भी आपका वन थर्टी डिग्री हो जाएगा। अगर ये वन थर्टी डिग्री है तो ये भी आपका कितना हो जाएगा, वन थर्टी डिग्री हो जाएगा, क्योंकि ये एडजेसेंट एंगल है, एक्स प्लस दिस वन, या फिर एक्स इक्वल टू जेड हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, क्योंकि अभी आपको मैंने बताया था इससे पहले वाले एग्जाम्पल में, है ना। तो ये दोनों एंगल आपके क्या हो जाएंगे, वन थर्टी वन थर्टी, या फिर आप सम वाले से निकाल लें उससे भी हो जाएगा। अब चलो इसमें निकाल लेते हैं। इसमें क्या कह रहे हैं, ये देखो ये आपका थ्री डिग्री नहीं होगा, ये थर्टी होगा, ठीक है, थर्टी है। अगर ये थर्टी डिग्री है और ये आपका देखो ये अगर नाइन्टी डिग्री है, है ना, तो आपको पता है कि ये कितना हो जाएगा, ये भी नाइन्टी डिग्री हो जाएगा, क्योंकि एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, अगर आप ध्यान दें, और ये वैल्यू और ये वैल्यू दोनों बराबर होंगी, सही है। तो एक्स इक्वल टू हमारा क्या हो जाएगा, एक्स देखो ये अगर नाइन्टी है तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये भी नाइन्टी हो जाएगा, हो जाए नहीं होगा। अगर ये नाइन्टी है तो ये भी नाइन्टी हो जाएगा, तो यहाँ पर एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक्स की वैल्यू नाइन्टी डिग्री हो जाएगी, एक्स की नाइन्टी हो गई। अब ये थर्टी है, एक्स ये थर्टी है तो वाई कितना, वाई सिक्सटी डिग्री हो जाएगा। अगर वाई हमारा सिक्सटी डिग्री है तो ये देखो ये जो है हम अगर z का ये नाइन्टी है और ये आपका आ, ये सिक्सटी डिग्री हो जाएगा, तो ये z की वैल्यू भी आपकी क्या आ जाएगी, z की वैल्यू भी यहाँ पर सिक्सटी डिग्री आ जाएगी, आ जाएगी नहीं आ जाएगी, है ना।
समझे। देखो अगर मैं अभी आपको पैरेललोग्राम दिखाऊं तो यहाँ पर एक चीज़ लिखी थी, यहाँ पर अगर आप देखें ध्यान से तो एक पॉइंट लिखा था, वो मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ। देखो ये जो है इस वाले में लिखा था, इससे पहले वाले में ये लिखा है, ठीक है। अगर हम ध्यान दें तो यहाँ क्या लगा, angle corresponding to angle X, corresponding angle क्या होता है ये करस्पॉन्डिंग, मतलब अगर हमारी दो पैरेलल लाइन है तो ये एंगल इस एंगल के बराबर होगा तो उसको करस्पॉन्डिंग एंगल कहते हैं ना, क्या बोलते हैं करस्पॉन्डिंग एंगल। तो वहाँ भी क्या हो जाएगा करस्पॉन्डिंग एंगल। अब चलो इसमें देख लेते हैं, तो ये 80 है तो ये भी आपका क्या हो जाएगा 80 हो जाएगा, है ना। ये 80 है तो ये भी 80 हो जाएगा, ये भी करस्पॉन्डिंग एंगल है। और अगर ये 80 है तो ये कितना हो जाएगा, ये आपका 100 डिग्री हो जाएगा। ऐसे यहाँ देख लें, ये आपका 112 है तो ये भी 112 हो जाएगा, है ना। ये कितना है, ये अगर आप ध्यान दें तो 112 112 हो जाएगा, और फिर ये 40 है तो अगर आप ध्यान दें तो ये कितना हो जाएगा, आप, आपको एक्स और जेड की वैल्यू दोनों क्या आएगी, इक्वल आएगी, हाँ अब सही है। तो ये, ये आपका 112 है, ये 40 है, तो 112 प्लस 40 एक सौ बावन हो गया। 180 में से आप सब्ट्रैक्ट करें तो ये 28 आ जाएगा, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, x की वैल्यू 28 डिग्री हो जाएगी। X 28 है तो ये भी 28 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका आंसर आ जाएगा, है ना। अब चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री कर रहे हैं, can a quadrilateral A B C D be parallel if, आपको एंगल दिया है ए बी सी डी, पहले पैरेलल वो बना लो आप, Quadrilateral पैरेललो पैरेललोग्राम बना लो, है ना। तो यहाँ पर जब हम पैरेललोग्राम बनाएंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, अगर हम ध्यान दें तो यहाँ से हमारा आएगा, पहले पैरेललोग्राम बना लें आप, है ना। पैरेललोग्राम जब बना लेंगे तो आपका ये आसान हो जाएगा। ओके, दो मैं एक पैरेललोग्राम बना लेता हूँ यहाँ पर पहले, और उसके बाद फिर हम यहाँ देखते हैं। पैरेललोग्राम पहले ये से बना लें आप, इस तरह से हमने एक पैरेललोग्राम बना लिया, ठीक है, इस तरह से। ये तो इस तरह से पैरेललोग्राम होगा, है ना, पैरेललोग्राम ए बी सी और डी, ये क्या है सी एंड डी। अब ध्यान दें तो यहाँ करें ए बी सी डी, अब करें angle D B eighty one eighty degree हो सकता है, डी बी, तो एंगल डी और प्लस बी, नो, ये वन एट्टी डिग्री ज़रूरी नहीं है ना, ज़रूरी नहीं, और ये बल्कि होगा भी नहीं, वन एट्टी डिग्री नहीं होगा। ये पता है कि adjacent angle one one eighty degree होंगे, ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका यहाँ पर गलत हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट में हम अगर ध्यान से देखें तो नेक्स्ट क्या कह रहा है, नेक्स्ट में कह रहे हैं जो नेक्स्ट वाला है A B equal to D C, आप डायग्राम से देख के बताएं, बताएं आप डायग्राम से देख के। तो यहाँ पर आप A B equal to D C equal to eight centimetre equal A D equal to four centimetre, तो A B equal to D C, तो A B equal to D C, A B equal to D C कितना है, ये एट सेंटीमीटर है ना। और ये कह रहे हैं A D equal to four centimetre, A D four centimetre है, और ये आपका क्या है फोर पॉइंट फोर सेंटीमीटर, गलत हो जाएगा ना। देखो ये तो आपका सही है, ये अपोजिट एंगल अपोजिट साइड से एट सेंटीमीटर है, ठीक है, लेकिन आप मुझे ये बताएं अपोजिट साइड्स तो इक्वल हैं, बट आप मुझे एक चीज़ यहाँ पर ये बताएं कि अपोजिट साइड तो इक्वल हो गई है, लेकिन क्या ये साइड्स इक्वल नहीं होने चाहिए? ये यहाँ पर 4.4 नहीं होगा, यहाँ पर क्या होना चाहिए, 4 होना चाहिए, ठीक है, समझ गए। अब देखो यहाँ पर एक चीज़ मैंने आपको बताया था कि डी और बी 180 डिग्री हो सकते नहीं हो सकते। ये देखो ये एक केस में हो सकता है, अगर ऐसा हो जाएगा तो क्या हो जाएंगे, वो आपका जो है वो स्क्वायर हो जाएगा, है ना, या फिर हम बोल सकते हैं आपका स्क्वायर और आपका हो जाएगा रेक्टेंगल, रेक्टेंगल केस में। लेकिन rectangle and square also a parallelogram, वो स्पेसिफिक केस होगा, तो इसलिए हम यहाँ पर जो आंसर देंगे फर्स्ट वाले में वो यस देंगे, ठीक है, यस लिखेंगे आप, है ना। फिर आपको रीज़न देना है कि जो है वो आपको ध्यान रखना है कि वो स्क्वायर और क्या हो जाएंगे आपके रेक्टेंगल हो जाएंगे। अगर हम इसी का मतलब आ, क्या देखते हैं सेकंड, सेकंड में ये गलत हो जाएगा। एंगल ए, ए कितना, ए सेवेंटी डिग्री है। अब कह रहे हैं कि एंगल सी सिक्सटी फाइव हो सकता है, नो नहीं हो सकता, बिल्कुल नहीं हो सकता, ये गलत है ना। तो हमारे सेकंड और थर्ड गलत हो जाएंगे, पहला हमारा यस हो जाएगा, मतलब करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में कह रहे हैं कि draw a rough figure of quadrilateral that is not parallel, मतलब पैरेललोग्राम नहीं है, but has exactly two opposite angles of equal measure. बहुत ही आसान है, इस तरह का हम डायग्राम भी देख चुके हैं ना। तो ये आपका क्या हो जाएगा, मान लो ये हम एक डायग्राम बना ले रहे हैं इस तरह से, है ना। अब यहाँ ध्यान देना है कि ये पॉइंट यहाँ होना चाहिए, तो ये इस तरह से देखो अपोजिट एंगल आपको इक्वल करना है, ठीक है। तो अगर यहाँ देखें तो ये ए मान लो, ये बी हो गया, ये सी हो गया और ये आपका डी हो गया। तो ये जो एंगल है वो इक्वल नहीं है, बट ये अपोजिट ये वाले एंगल जो है वो इक्वल हो सकते हैं। ये एंगल, ये एंगल आपके क्या हो सकते हैं, इक्वल हो सकते हैं। लेकिन क्या ये पैरेललोग्राम है? नो, ये पैरेललोग्राम बिल्कुल भी नहीं है, पैरेललोग्राम नहीं है, ठीक है, पैरेललोग्राम नहीं है। ओके, तो यहाँ पर ऐसा हो सकता है, हमने डायग्राम बना दिया। अब फिफ्थ देख लेते हैं। अब फिफ्थ में कह रहे हैं कि the measures of the two adjacent angles of the parallelogram are in the ratio of three to two. तो जो एडजेसेंट एंगल है, तो एडजेसेंट जो एंगल्स हैं, जो अभी मैंने यहाँ पर डायग्राम बनाया था, उस डायग्राम को हम देख लेते हैं। ये तो डायग्राम जो है वो रेज हो गया, दोबारा एक डायग्राम बना ले रहे हैं, ठीक है। चलो एक ये हम पैरेललोग्राम बना रहे हैं, यहाँ पर क्या बना रहे हैं, पैरेललोग्राम। ओके, और देखो ये मैंने एक पैरेललोग्राम बनाया, एक मिनट, अब हम यहाँ पर एक मिनट देखो, एक ये अब सही है। ओके, ये हमने एक पैरेललोग्राम बनाया। ओके, अब देखो ये पैरेललोग्राम जो हम बना रहे हैं, ये हमारा नाम ए है, इसका नाम बी है, इसका नाम सी है और इसका नाम डी है। तो यहाँ पर कह रहे हैं कि the measures of two adjacent angle, हम मान ले रहे हैं कि टू एडजेसेंट एंगल मतलब ए और बी की बात कर ले रहे हैं, है ना, ए और बी।
करें कि किस रेशियो में, ये थ्री रेशियो मान लो मान लो इसको एंगल थ्री एक्स मान ले रहे हैं तो ये एंगल कितना हो जाएगा टू एक्स हो जाएगा, क्योंकि थ्री टू टू दिया है। Find the measures of each of the angles of the parallelogram. तो आपको पता है इन दोनों का जो सम होता है three x plus two x कितना हो जाएगा, वन एटी डिग्री हो जाएगा, ये हम ऑलरेडी जानते हैं। तो यहाँ से फाइव एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, फाइव एक्स की वैल्यू वन एटी डिग्री हो जाएगी। फाइव से डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा, ये आपका थ्री और सिक्स, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थर्टी सिक्स डिग्री आ जाएगी। एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, थर्टी सिक्स डिग्री। तो यहाँ से ए की वैल्यू क्या आ गई, angle A is equal to आपका हो जाएगा three x, three into thirty six करेंगे, थ्री इंटू थर्टी सिक्स, तो ये वैल्यू आप कितनी हो गई, ये वैल्यू आपकी आ जाएगी वन जीरो एट डिग्री। क्या आ जाएगी, angle A is equal to one eight degree. Angle B is equal to आप कितना हो जाएगा, एंगल बी कितना होगा, टू एक्स हो जाएगा। ओके, टू इंटू एक्स कितना है, एक्स आपका थर्टी सिक्स है, तो ये आपका हो जाएगा सेवेंटी टू डिग्री। ओके, ये आपका सेवेंटी टू डिग्री हो गया। तो यहाँ से ए और बी आ गया। अगर आपका ए कितना है, ए आपका आ गया वन जीरो एट हो गया, तो ये भी वन जीरो एट होगा, नहीं होगा, बिल्कुल होगा। ये अगर सेवेंटी टू आया तो ये भी कितना हो जाएगा आपका सेवेंटी टू हो जाएगा। अब आप कोई भी एडजस्टेंट देख लो, आपके वन एटी डिग्री आते होंगे, ठीक है। तो यहाँ से हमने सारे एंगल्स निकाल दिए। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में कह रहे हैं ये two adjacent angle of the parallelogram have equal measure. तो एडजेसेंट एंगल है उनके जो मेजर है वो इक्वल है, find the measure of each angle, तो बहुत ही आसान हो जाएगा। अगर इसको आप एक्स मान लें, ठीक है, तो दो एडजेसेंट जो हमारे हैं उनके जो एंगल्स हैं वो क्या हैं, इक्वल मेजर के हैं, ठीक है। तो इसका मतलब जो एडजेसेंट एंगल हम मान लेते हैं एक्स एक्स है दोनों के, तो एक्स एक्स का मतलब आ, तो अगर ये हमारा पैरेललोग्राम है, है ना, तो ये भी एक्स है और ये भी एक्स है, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, x plus x equal to कितना हो जाएगा, one eighty degree, one eighty degree होगा। तो यहाँ से टू एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन एट्टी डिग्री हो जाएगी। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, नाइन्टी डिग्री आ जाएगी। अगर एक्स की वैल्यू नाइन्टी डिग्री है तो बाकी सारे एंगल क्या हो जाएंगे, नाइन्टी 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 हो जाएंगे, क्योंकि अगर ये नाइन्टी है तो ये भी नाइन्टी हो जाएगा, है ना, और ये भी नाइन्टी है क्योंकि दोनों इक्वल है तो ये भी नाइन्टी हो जाएगा। तो सारे एंगल क्या होगा, नाइन्टी। इसका मतलब या तो ये रेक्टेंगल होगा या फिर ये क्या होगा, स्क्वायर हो जाएगा। उसी केस में आपके एंगल नाइन्टी। तो square and rectangle also a parallelogram, ठीक है, उनको भी पैरेललोग्राम बोलते हैं। सेवन देख लेते हैं, द एडजेसेंट फिगर होप, ये आपको दिया, find the angles measures X Y Z, state the property that you are find. तो प्रॉपर्टी में आपको देखना है, तो एक्स वाई जेड बताना है। देखो अब ध्यान दें, अगर ये आपका देखो अगर ये सेवेंटी है तो ये कितना हो जाएगा, मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, ठीक है। तो अगर ये सेवेंटी है तो ये आपका कितना हो जाएगा, ये अगर निकालना चाहें हम तो ये हमारा हो जाएगा one one zero, one one zero, ठीक है, वन वन जीरो हो जाएगा। तो ये एंगल हमारा हो गया वन वन जीरो। क्यों? क्योंकि ये एडजेसेंट वो क्या है, लीनियर पेयर है ना, लीनियर पेयर, तो यहाँ पर वन एट्टी डिग्री होगा तो वन वन जीरो हो जाएगा। अगर ये वन वन जीरो है तो ये भी क्या हो जाएगा, ये भी आपका वन वन जीरो हो जाएगा। क्यों वन वन जीरो? क्योंकि ये आपके क्या है, ये जो है आपका क्या पैरेललोग्राम है। तो ये फोर्टी, ये वन वन जीरो, तो ये कितना हो जाएगा, ये आपका थर्ट वन फिफ्टी और ये हो जाएगा थर्टी डिग्री।
हो जाएगा। अगर ये थर्टी है तो ये कितना हो जाएगा, ये भी आपका थर्टी है, ये फोर्टी है तो ये भी आपका कितना हो जाएगा, फोर्टी डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो है आपको हर, हर प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए। तो अपोजिट्स एंगल्स इक्वल होते हैं, ठीक है। एडजेसेंट एंगल्स का जो सम होता है वो वन एट्टी डिग्री होता है। और जो है वो आपको जो मैंने अभी प्रॉपर्टी बताई थी वो भी प्रॉपर्टी आपको याद रखना है, ठीक है। करस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो यहाँ पर x की वैल्यू क्या आ जाएगी, x की वैल्यू वन वन जीरो आ जाएगी। यहाँ पर y की वैल्यू जो आ जाएगी वो फोर्टी डिग्री आ रही, और z की जो वैल्यू आ रही वो आपकी कितनी आ रही, थर्टी डिग्री आ रही, ठीक है। ये तीनों एंगल आपको पता चल गए। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट हमारे क्या, नेक्स्ट है एट। तो यहाँ एट देखें, the following figures guns and runs are parallelogram. आपको बताना है एक्स और वाई की वैल्यू बताना है, ठीक है। ये क्या है, ये आपके पैरेललोग्राम है ना इसमें। तो बेटा ध्यान दें, यहाँ पर यहाँ पर हमारे क्या है, थ्री एक्स है और ये वैल्यू कितनी एटीन है। तो यहाँ से three x equal to eighteen होगा नहीं होगा, तो three x is equal to eighteen हो जाएगा, क्योंकि अपोजिट साइड क्या होंगी, इक्वल होंगी। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सिक्स आ जाएगी। और three y minus one equal to कितना है, ट्वेंटी सिक्स, तो three y minus one equal to twenty six. तो लीनियर इक्वेशन भी यहाँ पर लगा देंगे आप, लीनियर इक्वेशन का तो क्वेश्चन होगा ये। तो वन को दिलें ट्वेंटी सेवन, तो three y equal to twenty seven, तो वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी आप, आपकी यहाँ पर नाइन हो जाएगी। थ्री से डिवाइड करेंगे ट्वेंटी सेवन को तो नाइन जाएगा। यहाँ अगर देखें तो मैंने कहा कि जो पैरेललोग्राम होते हैं उनके जो Diagonals हैं एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहे हैं, तो y plus seven equal to twenty हो जाएगा, y plus seven equal to twenty, तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, ट्वेंटी माइनस सेवन मतलब थर्टीन हो गया। Y की वैल्यू क्या आ गई, थर्टीन आ गई। यहाँ से क्या हो जाएगा, sixteen, x plus y equal to sixteen, तो x plus y equal to sixteen और y की वैल्यू कितनी है, थर्टीन है, तो x plus thirteen equal to sixteen, तो यहाँ से x is equal to आ जाएगा आपका सिक्सटीन माइनस थर्टीन, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, x की वैल्यू आपकी यहाँ पर थ्री हो जाएगी, ठीक है। तो ये सारी, ये क्वेश्चन बहुत टफ नहीं है, क्वेश्चन आसान है आपको, बट आपको जब तक ये properties याद नहीं होंगी, मुझे याद है इसलिए फटाफट मैं कर दे रहा हूँ, लेकिन आपसे पहली बार में नहीं होगा, आप ध्यान रखें, आपसे ये फर्स्ट टाइम होगा ही नहीं, ये तो कन्फर्म है। लेकिन वही तरीका है कि आपको क्या करना है, आपको जो है वो प्रैक्टिस करना है, प्रैक्टिस करना है, properties याद करना है, तो आप कर ले जाएंगे। इन द एबव फिगर रिस्क, तो देखो रिस्क कौन सा, आर आई एस के, मतलब इस वाले फिगर की बात कर रहे हैं, R I R I S K, ठीक है। तो यहाँ से अगर ये फिगर लेंगे तो ये हमारा हो जाएगा आर आई एस और एक फिगर ये हमारा, ठीक है, ये हो गया हमारा, ठीक है। देखिए ये फिगर हो गया आर आई एस के। तो इसमें क्या करें, और क्लू आर द पैरेलल, ये क्या है आपस में पैरेलल है, find the value of x, x की वैल्यू आपको यहाँ बतानी है, किसकी वैल्यू बतानी है, एक्स की यहाँ पर वैल्यू बतानी है। देखो अगर ये आपका क्या है, ये आपका जो है वो 120 डिग्री है। अब देखो मैं इसको इरेज कर दे रहा हूँ, तो ये आपका कितना 120 डिग्री, तो ये भी आपका क्या हो जाएगा 120 डिग्री हो जाएगा, ठीक है, 120 डिग्री। ओके, इसको एक मिनट जूम करते हैं, 120 डिग्री। अगर ये 120 डिग्री है और ये 70 है तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, अगर हम इस वाले उसका बात करें, इस दोनों का, ये हो गया आपका पैरेललोग्राम, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा ये वाली वैल्यू, ये वाली वैल्यू हो जाएगी आपकी कितनी, 70 डिग्री हो जाएगी। तो अगर मैं इस Triangle को ध्यान से दूँ तो ये मेरा Triangle, ये मेरा Triangle हो जाएगा, Triangle बना लेते हैं, ठीक है, इस तरह से ये हमारा Triangle बड़ा करके बना रहे हैं जिससे कि दिक्कत ना हो। तो ये हमारा हो जाएगा ई, ये हमारा है, आ, यहाँ पर हम इसको ओ मान ले रहे हैं, ये ओ, तो ये हमारा हो जाएगा ओ और ये हमारा हो जाएगा एस, ठीक है। तो यहाँ अगर ध्यान दें तो ये वैल्यू कितनी होगी, ये वैल्यू वैल्यू हमारी आ रही है सेवेंटी डिग्री, ओके। अब ये कितनी वन ट्वेंटी डिग्री, अगर ये पैरेलल लाइन से है ना, और ये इसका क्या है, ये कट करी, तो अगर ये 120 तो ये भी कितना हो जाएगा 120 हो जाएगा, मतलब ये वाला एंगल कितना हो जाएगा 120 डिग्री हो जाएगा। ये 120 डिग्री है तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये वैल्यू आपकी 60 डिग्री हो जाएगी। पता ना ये 60 क्यों होगी, क्योंकि वो पूरा जो एंगल होगा वो कितना होगा, वो आपका जो हो जाएगा वो वैल्यू आपकी हो जाएगी 180 डिग्री, तो वहाँ से क्या आ जाएगा, उसकी वैल्यू आ जाएगी। अब हमें ये वैल्यू निकालना है, ये वाली वैल्यू, ये एक्स की वैल्यू निकालना है, तो एक्स की वैल्यू कैसे निकालेंगे, बहुत ही आसान हो गया ये तो, है ना। तो यहाँ से हमारा हो जाएगा एक्स प्लस आपका 70 प्लस आपका 60 इक्वल टू 180 डिग्री, क्योंकि जो Triangle का Angle sum property होती है 180 डिग्री होगा, तो x प्लस आपका 130 डिग्री इक्वल टू आपका 1। तो इसके कई सारे तरीकों से, ज़रूरी नहीं कि जो मैंने करा है वही तरीका, और भी आप तरीकों से कर सकते हैं, ठीक है। तो जो भी आप जिस भी तरीके से कर पाए करें, आंसर आपका जो है वो 50 ही आएगा, चाहे आप कोई भी तरीके से करें, फॉर्मेट आपका कोई भी हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ओके। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे कह रहे हैं क्वेश्चन नंबर 10, आपसे कह रहे हैं कि explain the explain how this figure is trapezium, which of its two sides are parallel, कौन सी साइड जो है पैरेलल है। तो ये Trapezium बताना है। देखो Trapezium में ये था कि आप दो साइड्स पैरेलल थी और दो साइड्स क्या थी आपकी पैरेलल नहीं थी, ठीक है, अनपैरेलल होंगी। अब ध्यान दें यहाँ पे, तो यहाँ पर अगर ध्यान दें तो यहाँ क्या है, देखो ये जो है एन एम और ये दोनों साइड्स क्या है पैरेलल है, है नहीं, ये वाली ये दोनों साइड पैरेलल है, यहाँ पर ये दोनों साइड पैरेलल है, और यहाँ पर जो है आ, फिगर 3.32 की बात कर रहे हैं, तो अब इनकी तो बारे में पूछा है तो 3.32 इसकी बात कर रहे हैं सिर्फ, तो इसमें ये दोनों साइड्स क्या है पैरेलल है, ये क्या हो जाएगा 80 डिग्री हो जाएगा और ये आपका क्या हो जाएगा 100 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो ये दो नॉन पैरेलल साइड्स हैं, तो बस इसको आपको यही बताना था इसमें। अगर इसमें ध्यान देंगे तो इसमें क्या था कि अगर आप देखेंगे तो दो साइड्स क्या हैं पैरेलल हैं और इनके एडजेसेंट, देखो ये मैंने जो एंगल निकाला है वो एडजेसेंट एंगल से निकाला है, और अगर हम ध्यान दें देखो ये मैंने बोल दिया कि ये पैरेलल है क्योंकि मैंने इसको डायरेक्टली दिख रही थी मुझे। मान लो कि ये मुझे नहीं पता है कि पैरेलल दिख ही नहीं रही, कैसे निकालेंगे, प्रूफ कैसे करेंगे। देखो अब आपको पता होना चाहिए ये एंगल कितना, ये एंगल कितना होगा आपका, 80 डिग्री होगा नहीं होगा। ये एंगल आपका कितना हो जाएगा, अगर आप ध्यान दें तो ये एंगल आपका 100 डिग्री हो जाएगा, हो जाएगा, ठीक है। अब मुझे ये प्रूफ करना है कि अगर दो लाइन है ये वाली, सही है, अगर दो लाइन होती हैं तो अगर मैं ये ये दोनों पैरेलल तब होंगी, ये दोनों लाइन, जब तक मैं ये नहीं बता दूं कि ये दोनों एंगल जो है इक्वल है, या फिर ये एंगल जो है वो उस एंगल के बराबर है, ठीक है, समझ रहे हैं आप। तो अगर मैं ये एंगल निकाल लूँ, ये वाला एंगल, अगर ये हंड्रेड आ जाएगा तो मैं कर कह दूंगा कि प्रूफ। तो ये देखो ये एट्टी है तो ये कितना हो जाएगा, ये हंड्रेड डिग्री हो जाएगा। अगर ये हंड्रेड है और ये हंड्रेड है, इसका मतलब ये क्या है, ये आपकी क्या हो जाएगी, देखो आपकी पैरेलल हो जाएंगी, ट्रांसवर्स, समझ गए आप। तो ये पैरेलल लाइन और ये ट्रांसवर्स लाइन, अगर ये एंगल इक्वल हो जाते हैं तो क्या होगा हमारा, तब हमारा क्या हो जाएगा, हम ये सब बोल सकते हैं कि ये दोनों साइड जो होंगी वो क्या होंगी, पैरेलल साइड्स होंगी। क्या होंगी, पैरेलल साइड होंगी। ओके, समझ में आ गई पॉइंट। अब चलो नेक्स्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे कह रहे हैं ट्वेल्व में, ट्वेल्व में कह रहे हैं, इलेवन में, इलेवन कह रहे हैं कि एंगल जो आपका सी है वो कितना है वो आपको बताना है, और A B parallel to D C है। तो ए बी जो है वो किसके पैरेलल है, डी सी के पैरेलल है। तो आपको बताना है एंगल सी, तो ये वाला एंगल बताना, ये तो बहुत ही आसान है, है ना। देखो मैंने आपको बताया था कि देखो ये क्या है, ये आपकी जो है, अगर ये आपका क्या हो जाएगा, देखो एडजेसेंट ऑफ, अगर आप ध्यान दें, अगर आप इस चीज़ को ध्यान से देखें तो यहाँ पर जब हम ध्यान देंगे तो देखो ये जो इन्होंने गिवन है, इन्होंने ऑलरेडी कहा है कि आपका ए बी पैरेलल टू क्या डी सी है। तो अगर ए बी आपका डी सी के पैरेलल है, यहाँ पर जो आपका ए बी है और ये आपका क्या है, ये आपका डी सी पैरेलल है, तो ये दोनों एंगल हमसे पूछ रहे हैं कि एंगल सी की वैल्यू बताओ, और ये क्या हो जाएगी आपकी, ये ट्रांसवर्स लाइन हो जाएगी। तो यहाँ पर angle C plus angle B always क्या होगा, 180 डिग्री होगा, क्योंकि हम कह रहे हैं कि हम ऐसा बोलेंगे कि sum of sum of angles sum of angles on the same side of transverse या internal angle, internal angle of the internal internal angles on the same side of the transverse line, ये होगा, है ना, सेम लाइन। तो इसका सम जो हो जाएगा वो 180 डिग्री हो जाएगा। तो ये एंगल सी हमें निकालना है, ये हमारा दिया 120 डिग्री इज इक्वल टू आप कितना हो जाएगा, 180 डिग्री हो जाएगा। तो यहाँ से एंगल सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 180 माइनस 120, इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, 60 डिग्री। मीन्स एंगल सी की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, एंगल सी की वैल्यू 60 डिग्री होगी। अब क्वेश्चन नंबर 12 देख लें, find the measure of angle P and S if आपका क्या है S P parallel to, S P जो है वो पैरेलल टू क्या है, S P parallel to R Q. यहाँ पर जो है वो आपको एस पी पैरेलल टू क्या दे दिया, S P parallel to एक मिनट एक मिनट, ये जो है मैं इसको पहले हाईलाइट कर देता हूँ, फिर हम यहाँ बात करते हैं, ठीक है। चलो यहाँ हमसे पूछ रहे हैं कि आपको बताना है कि P और S की वैल्यू यहाँ पर बतानी है आपको, ठीक है। P और S की वैल्यू यहाँ बतानी है। तो देखो ये आपका S P parallel to R Q है, सही है, आर क्यू हो गया। अब आपको यहाँ क्या बताना है, अब अगर आप यहाँ ध्यान दें तो हमें बताना है एंगल P, एंगल P की वैल्यू बताना है और एंगल S की वैल्यू बताना है, एंगल S ये वाले एंगल की वैल्यू बताना है, ठीक है। अब देखो ये दोनों पैरेलल है ना, ये दोनों पैरेलल है, तो ये एंगल और इन दोनों एंगल का सम कितना होगा, इन दोनों एंगल का सम क्या होगा बताएं, इन दोनों एंगल का जो सम होगा कितना हो जाएगा, ये तो आपका 90 डिग्री दिया है तो 180 डिग्री होगा दोनों का सम, तो 90 प्लस आपका एंगल एस इक्वल टू कितना हो जाएगा 180 डिग्री। ये भी ट्रांसवर्स लाइन के क्या है, सेम साइड है और इंटरनल एंगल है, तो 180 माइनस नाइन्टी करेंगे तो ये 90 आ जाएगा। ये आपका 90 है, ये आपका 90 है, तो एंगल एस इक्वल टू कितना है 90 आ गया। ये आपको निकालना है, ये 130 है, तो आप क्या करें सबको ऐड कर दें और 360 के बराबर कर दें आप, तो यहाँ हो जाएगा 90 प्लस 90, या फिर ऐसे नहीं करके एक मिनट में थोड़ा सा डिटेल में लिख लेता हूँ तो ज़्यादा समझ में आएगा, है ना। तो एंगल यहाँ P plus angle Q plus angle R plus angle S की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये वैल्यू 360 डिग्री के बराबर होगी, ठीक है। तो एंगल P की वैल्यू जो है वो हमें निकालनी है, प्लस एंगल इसकी वैल्यू कितनी 130 डिग्री है, इसकी वैल्यू 90 डिग्री है, और अगर हम ध्यान दें तो इसकी वैल्यू भी कितनी है 90 डिग्री है, और ये सारी वैल्यू किसके बराबर 360 डिग्री के बराबर है, ठीक है। तो एंगल P इक्वल टू हमारा कितना हो जाएगा 360 ये रहेगा रहेगा, ठीक है, राइट साइड में, और ये पूरी वैल्यू पॉजिटिव है तो इधर जाएगा माइनस हो जाएगी, कितना हो जाएगा ये, अगर आप निकालेंगे तो 310 आएगा, ये कितना आएगा nine one eighty degree, one eighty plus one thirty कितना हो जाएगा three one zero, three one zero subtract करेंगे तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी 50 डिग्री। तो एंगल P की वैल्यू कितनी आ रही है यहाँ पर 50 डिग्री, यहाँ पर एंगल P की वैल्यू आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो है वो सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी जो मैंने आज बताई आपको। जो है वो काइट की देखो सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है, आपने जो है क्वेश्चन देख लिए होंगे कि किसके क्वेश्चन सबसे ज़्यादा यहाँ पर आए, तो जिसके क्वेश्चन ज़्यादा आए हैं वही क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ना। तो हमने यहाँ पढ़ा आ, सबसे पहले हमने काइट, सबसे पहले हमारा जो था वो Trapezium था, फिर हमारा काइट था, तो Trapezium पे भी आते हैं, ठीक है। और उसके बाद हमारा यहाँ पर जो है वो पैरेललोग्राम, ठीक है। तो पैरेललोग्राम के बारे में ज़्यादा भी दिया था, और ये क्या है, ये आपका इंपॉर्टेंट भी, क्योंकि इसमें पूरी एक्सरसाइज भी थी, हमने ज़्यादातर क्वेश्चन इसी से थे, तो ये सारी चीज़ें हमने कवर कर ली। तो अब जो नेक्स्ट वीडियो होगी हमारी इसके बाद वाली, तो उसमें हम जो है वो यहाँ से स्टार्ट करेंगे। यहाँ लिखा है सम स्पेशल पैरेललोग्राम, जिसमें हम रोम्बस से स्टार्ट करेंगे, और ये वीडियो जो होगी वो हमारी लास्ट वीडियो होगी। रेक्टेंगल हो गया, फिर स्क्वायर हो गया, और ये तीन फिगर और हैं हमारे, और 3.4 में हम ख़त्म कर देंगे। तो टोटल हम जो है वो यहाँ पर हमने देखो kite, square, rectangle, rhombus and parallelogram. तो आज जो है वो हमने आ, यहाँ पर जो है इन्होंने देखो पैरेललोग्राम दे दिया, रोम्बस दे दिया और इन्होंने जो है वो यहाँ पर ये नहीं दिया जो मैंने अभी आपको बताया। देखो मैंने आज आपको जो है तो तीन फिगर के बारे में काइट, Trapezium, तो Trapezium के बारे में दिया, लेकिन आपको वो है Trapezium आपको पता तो होना ही चाहिए, है ना, Trapezium. तो यहाँ पर आपके जो है वो अभी पैरेललोग्राम मैं पढ़ा चुका हूँ। देखो ये properties आप याद कर लेना, ये प्रॉपर्टी क्या है, क्या है, अपोजिट साइड्स इक्वल होती हैं, अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं और, और, और Diagonals बाइसेक्ट ईच अदर, है ना। यहाँ देखें रोम्बस हम अभी नहीं पढ़ा, हम बाद में पढ़ेंगे। रेक्टेंगल भी नहीं पढ़ा, स्क्वायर, काइट पढ़ा। तो काइट में देखो ये क्या कर रहे हैं, काइट में अगर ध्यान देंगे तो diagonals are perpendicular to each other, जो Diagonals हैं वो एक दूसरे क्या है, पैरेलल है, वो परपेंडिकुलर है। ओके, अब यहाँ देखें second, one of the diagonals bisect, one of the diagonals bisect each other, तो एक जो डायगोनल है वो दूसरे सिर्फ एक ही बाइसेक्ट करेगी, यहाँ पर दोनों बाइसेक्ट नहीं करती। देखो कैसे, मैं अभी आपको यहाँ समझा रहा हूँ। देखो मान लो कि मेरा जो इस तरह से दिया ऐसे, ठीक है, ये मेरा क्या है, काइट का स्ट्रक्चर है, सही, ये मेरा काइट का स्ट्रक्चर हो गया। तो अगर मैं इसकी Diagonals को ड्रॉ करूँ, Diagonals हमारी क्या हो जाएंगी, Diagonals एक हमारी ये होगी और एक डायगोनल हमारी ये होगी, ठीक है। तो इस तरह, तो ये जो डायगोनल है ये आपस में एक दूसरे, ये इक्वल होंगी, ये दोनों आपस में इक्वल होंगे, लेकिन ये जो है ये वाली डायगोनल इसके बराबर नहीं होगी, ध्यान रखना, ये एक दूसरे के बराबर नहीं होंगी। लेकिन यहाँ पर अगर मैं इसको ए बोलूँ, इसको बी बोलूँ, इसको सी और डी, ठीक है, तो ये ओ, इसको बोलें तो ओ बी, ओ बी जो है वो is equal to O D होगी, ठीक है, बट ओ ए जो है वो is not equal to O C होगी। सिर्फ एक डायगोनल बाइसेक्ट होगी, दूसरी डायगोनल बाइसेक्ट नहीं होगी। बट एक चीज़ कंफर्म है कि एक दूसरे को ये 90 डिग्री पे कट करती है, ये तो कंफर्म है, ठीक है, यहाँ भी लिखा है diagonals are perpendicular to one another, एक दूसरे के परपेंडिकुलर। तो आई होप कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप जो है कमेंट लिख सक, कमेंट में बोल सकते हैं कमेंट में, है ना। तो उन डाउट्स को मैं आगे चल के वो कंसीडर करूँगा, बहुत जो आने वाली वीडियोज़ हैं उसमें मैं उनको जो है वो कंसीडर करने की पूरी कोशिश करूँगा, जिससे कि आपके इस बहुत सारे डाउट भी जो है वो कंप्लीट हो जाएँ। तो आई होप कि हम नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद, I am Ateek Ahmed signing off.